नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग विभिन्न प्रकार के यातायात संकेतों के बारे में पढ़ेंगे। ये यातायात संकेत हमारे UPSI एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है ही, क्योंकि ये ढाई नंबर हमें देंगे, लेकिन साथ साथ ये हमारे दैनिक जीवन में प्रयोग होते हैं, तो इसलिए ये हमारे इनका व्यवहारिक महत्व भी बहुत ज़्यादा है। ठीक है, यदि आप डीएल बनवाने जाते हैं तो इन्हीं इन्हीं में से किसी पंद्रह साइन को पूछा जाता है, यदि उसमें से आप सात आठ के उत्तर सही बता देते हैं तो आपका डीएल अप्रूव कर दिया जाता है कि आप थोड़े जानकार हैं रोड के बारे में, आप गाड़ी थोड़ा बहुत चला सकते हैं। ठीक है, आपको डीएल दे दिया जाएगा। तो ये जो आज का लेक्चर है ये एग्जाम की दृष्टि से साथ साथ आपके व्यवहारिक परिप्रेक्ष्य से भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो इसलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। 20 से 25 मिनट का ये वीडियो बनेगा, लेकिन आपको ये ढाई नंबर UPSI एग्जाम में दे के जाएगा। ठीक है, तो सभी निशानों को हम लोग देखते हैं, एक एक को समझते हैं, लेकिन सबसे पहले आपको ये बता दूं, जो ये जो साइन होते हैं ये मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। ठीक है, एक होता है कि ये गोले के अंदर हों, ठीक है, जैसे ये सब आपको दिख रहे गोले के अंदर बने हैं। दूसरे साइन होते हैं जो त्रिभुज के अंदर बने होते हैं। तीसरे साइन होते हैं जो एक चतुर्भुज मतलब एक आयत के अंदर बने होते हैं। इन तीनों का अलग-अलग मतलब होता है। जो गोले के अंदर बने होते हैं इनका ये मतलब होता है कि ये ट्रैफिक को नियंत्रित कर रहे हैं। ठीक है, इनको रेगुलेटरी साइन कहा जाता है, और यदि आप इन साइन का उल्लंघन करते हैं तो आपको भारी चालान भरना पड़ेगा। ठीक है, ये ट्रैफिक को नियंत्रित करते हैं, आपको इनको मानना ही पड़ेगा, ये मैंडेटरी हैं। ठीक है, जो त्रिभुज के अंदर होते हैं ये आपको चेतावनी देते हैं। ठीक है, ये आपको क्या करते हैं, चेतावनी देते हैं कि आगे जाने के बाद सड़क कैसी है उसके बारे में ये बताते हैं कि आगे जाने के बाद दाहिने मोड़ है, बाएं मोड़ है, कोई सड़क आके इससे मिल रही है या इससे कोई सड़क कट रही है, तो इसके बारे में जो सूचना होती है, चेतावनी होती है, वो त्रिभुज के अंदर दी जाती है। ठीक, ठीक है, यदि आपको रोड पे त्रिभुज मिले तो कहने का मतलब इस पर कोई चेतावनी लिखी गई है। यदि आपके रोड के किनारे कोई आयताकार बक्स मतलब बोर्ड लगा है तो कहने के मतलब इसमें कोई सूचना है, कोई इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि आगे जाने के बाद आपको अस्पताल मिलेगा या पेट्रोल पंप मिलेगा। ठीक है, या आपको खाने पीने के लिए कोई रेस्टोरेंट मिल जाएगा या नाश्ता करने के लिए मिलेगा। तो ये सब जो सूचनाएं हैं वो आयताकार में दिए जाते हैं। तो आप एक बड़ी चीज़ समझ गए कि गोलाकार जो चिन्ह होता है उसके अंदर क्या होता है, त्रिभुज के अंदर क्या होता है और चतुर्भुज या आयत के अंदर कौन सी सूचनाएं या कौन सी इन्फॉर्मेशन होते हैं। ठीक है, तो जब हम रेगुलेटरी की बात करते हैं सभी तो गोले में होते हैं, लेकिन ये दो साइन जो होते हैं, ठीक है, दो साइन, एक ये वाला एक ये वाला, ये गोले नहीं होते। पहला जो है वो आपको दिख रहा है इसमें आठ भुजाएं हैं, ये अष्टभुज है। यह आपको दिखाता है कि आपको यहाँ पे गाड़ी रोक देनी चाहिए। ठीक है, ये स्टॉप का साइन है। ठीक है, कहने का मतलब आप यहाँ पे रुक जाइए। ठीक है, जो जो दूसरा है त्रिभुज बना है, ठीक है, ये आपको दिखाता है कि इधर से रास्ता है। इसका प्रयोग कहाँ होता है आप ये समझ लीजिए। इसका प्रयोग वहाँ होता है जैसे आप रास्ते से जा रहे हैं, ठीक है, आप अपने रास्ते पे चल रहे हैं, आपकी गाड़ी ख़राब हो गई, ठीक है, आपकी गाड़ी इस रास्ते पे ख़राब हो गई, तो कहने का मतलब आपको गाड़ी एक साइड लगाएंगे, ठीक है, अगर चलने लायक होगी या तो टायर ही फट गया तो आपकी गाड़ी चाहे बीच रास्ते में तो वहीं पे रहेगी। तो उसके बाद आपको रास्ता देखना है कि किधर ज़्यादा जगह है। आप जिस जिस साइड से पीछे आने वाली ट्रैफिक को रास्ता देना चाहेंगे उधर इस ट्रायंगल को आप अपनी गाड़ी के आगे पीछे लगा देंगे, तो पीछे आने वाली गाड़ियाँ ये जान जाएंगी हमको इस गाड़ी के दाहिने से जाना है या बाएं से, जिधर ये ट्रायंगल लगा होगा उधर से गाड़ियाँ पास होती चली जाएंगी। तो ये जो साइन होता है ये रास्ता देने वाला साइन होता है। तो आप ये दो साइन आप समझ गए होंगे, ठीक है। इसके बाद बाकी साइनों को समझना उतना कठिन नहीं है क्योंकि आप बाकी साइनों में कुछ ना कुछ निशान बने होते हैं, आप उसको देख के समझ सकते हैं, ठीक है। अगला है तीसरा। तीसरा साइन ये बताता है कि सीधे जाना प्रतिबंधित है, आप सीधे आगे नहीं जा सकते। चौथा ये दिखा रहा है कि एक रास्ता है, मतलब जाने वाला, मतलब आप अगर आप जब इस वीडियो को आप देख रहे हैं, आप ये समझ लीजिए आप गाड़ी के अंदर हैं, आपको ये रास्ते में ये बोर्ड आपको दिख रहे हैं। कहने का मतलब आप जब ये बोर्ड आपने देखा चौथा वाला, तो आपको ये समझ जाना चाहिए कि यहाँ पे आप जा नहीं सकते, केवल आ सकते हैं, क्योंकि जाने वाले पे क्या है, क्रॉस लगा हुआ है। दूसरा वाला आप देखिए, ये भी क्या एकल रास्ता है, यहाँ पे आप जा सकते हैं क्योंकि जाने वाले पे क्रॉस नहीं है, आने वाले पे क्या क्रॉस है। यहाँ पे जो लिखा है गलत लिखा गया है, ये ये भी एकल रास्ता है, लेकिन इस पे केवल जा सकते हैं, आ नहीं सकते। लेकिन यदि यहीं पे ऐसे क्राफ लगा होता कि दोनों के ऊपर से चला जाता, ठीक है, दोनों के ऊपर से चला जाता, कहने के मतलब अब वाहन दोनों दिशाओं में निषिद्ध, मतलब ना इस रास्ते पर आप आ सकते हैं ना आप जा सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार हमने पांच निशान देख लिए, पांच चिन्हों को समझ लिए। और ये गोले वाले जो चिन्ह हैं ये रेगुलेटरी हैं, ये ट्रैफिक को नियंत्रित करते हैं, आपको इसका पालन करना ही पड़ेगा, ठीक है। आगे चलते हैं, छठा ये दिखाता है कि यहाँ पे आपको हॉर्न बजाना प्रतिबंधित है, ठीक है, हॉर्न आप नहीं बजा सकते हैं। पैदल चलने वालों को यहाँ पे रोका गया इस रास्ते पे, ये चिन्ह वहाँ लगता है जहाँ पे कोई हाईवे होता है या कोई टनल होता है जिसके अंदर यदि आप पैदल जाते हैं तो आपको कोई दुर्घटना हो सकती है, ठीक है। तो हाईवे पे मतलब या फ्लाईओवर कोई हो, ठीक है, तो फ्लाईओवर पे भी मना किया जाता है। साइकिल निषिद्ध का मतलब इस रास्ते पर आप साइकिल लेके नहीं जा सकते, साइकिल को मना किया गया, ये भी फ्लाईओवर के ऊपर या किसी टनल के आगे लगा दिया जाता है कि आप यहाँ ना जाए। जहाँ भी आपको साइकिल लेके जाना मना करना हुआ है ट्रैफिक वालों को, वहाँ ये चिन्ह लगा देंगे। दाईं ओर जाना मना है, ठीक है, ये बाईं ओर मुड़ा है, उसके बाद ये प्रोविजन वाला चिन्ह लगा तो मतलब बाईं ओर जाना मना है, ठीक है। अगला हम लोग देखते हैं ग्यारहवां। ग्यारहवां ये बताता है कि यू टर्न, मतलब ऐसे यू बना है, मतलब यू जैसा बना है, ठीक है। उसके बाद ये कट लगा है, कहने के बाद यू टर्न आप नहीं ले सकते हैं। आप बारहवां देखिए, कहने का मतलब आप सीधे जाना चाहे तो आप जा सकते हैं, लेकिन आप क्या है ओवरटेक नहीं कर सकते। कहने का मतलब बारहवां ये दिखा रहा है कि आप ओवरटेक नहीं कर सकते हैं। आप तेरहवां चिन्ह देखेंगे तो यहाँ पे एक ट्रक बना हुआ है, उसके बाद क्या क्राफ लगा है, कहने के मतलब ये हो गया कि आप इस रोड पे ट्रक लेके नहीं जा सकते हैं, ठीक है। तेरहवां क्या बता रहा है कि आप इस रोड पे ट्रक लेके नहीं जा सकते। चौदह बता रहा है कि आप जहाँ पे ये लगा होगा उसके आगे आप टोंगा गाड़ी, मतलब जो आपका घोड़ा गाड़ी होता है, आप उसको लेके नहीं जा सकते। पंद्रहवां आप देख रहे होंगे कार बना है, ठीक है, एक बाइक या साइकिल जैसे कुछ बना है। कहने का मतलब आप इस रास्ते पे आगे क्या नाम है, ना तो आप गाड़ी करा कार लेके जा सकते हैं, ना तो कोई और वाहन। मतलब कहने का मतलब ये हो गया सभी प्रकार के मोटर वाहन इस पर निषिद्ध हो जाते हैं, ठीक है। सभी प्रकार के वाहन इस पर क्या हो जाएंगे, निषिद्ध, आप किसी को लेके नहीं जा सकते। सोलह अगर हम देखें तो सोलह में क्या गया है, एक आदमी है और एक गाड़ी को धक्का दे रहा है, कहने मतलब ये हाथ गाड़ी है, तो आप इस रास्ते पर हाथ गाड़ी लेके नहीं चल सकते। जब भी कोई फ्लाईओवर होता है उसके आगे ये बना होता कि आप इस पे लेके हाथ गाड़ी या हाथ गाड़ी, यहाँ पे देखिए एक हाथ गाड़ी बना, उसके आगे ऊपर क्या बैलगाड़ी बना, उसके ऊपर से प्रोविजन वाला चिन्ह लगा है, ठीक है। तो कहने का मतलब ना हाथ गाड़ी ले जा सकते ना बैलगाड़ी ले ले जा सकते हैं। ये दो चिन्ह समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। पहला है अट्ठारह नंबर। अट्ठारह नंबर का ये है कि आप यहाँ पे अपनी गाड़ी पार्क नहीं कर सकते हैं, ठीक है। पार्क करने का मतलब क्या होता है और गाड़ी रोकने का क्या मतलब होता है। जब आदमी कोई गाड़ी रोकता है, कहने का मतलब है कि उस समय वह इस गाड़ी के अंदर बैठा है, ठीक है। पार्क करने का मतलब होता है कि आदमी ने गाड़ी पार्क करके बाहर निकल आया है। तो ये जो केवल एक बार टेबलेट जैसा बना है, कहने का मतलब ऐसा चिन्ह आपको दिखे कि आप समझ जाइए कि यहाँ पे हम गाड़ी पार्क नहीं कर सकते, अपनी गाड़ी यहाँ पे पार्क नहीं कर सकते, खड़ी करके कहीं जा नहीं सकते। ये जो ऐसे क्राफ लग गया है, आप इसको अस्पताल मत समझिएगा, ना इसको चौराहा समझिएगा, ठीक है। गोले के अंदर एक यदि ऐसे क्रॉस बना है तो कहने का मतलब ये हो जाएगा ना तो अब आप यहाँ पे पार्क कर सकते अपनी गाड़ी, ना तो रोक सकते हैं। रोकने का मतलब हो गया आप गाड़ी के अंदर हैं लेकिन आप गाड़ी किसी किनारे ले जाके खड़ी करके आप बात नहीं कर सकते या कोई दूसरा काम नहीं कर सकते। ये चिन्ह बनते हैं टनल के अंदर या फ्लाईओवर के अंदर, फ्लाईओवर के ऊपर, क्योंकि फ्लाईओवर पे या टनल पे आप गाड़ी खड़ी कर देंगे, पार्क कर देंगे, पीछे आने वाली गाड़ियाँ क्या होंगी, रुक जाएंगी। तो इन दोनों चिन्हों को आप समझ लीजिएगा, ठीक है। ये जो है पार्किंग का अट्ठारह नंबर, उन्नीस नंबर यह है कि ना तो आप गाड़ी पार्क कर सकते हैं, ना तो आप गाड़ी खड़ी कर सकते हैं, रोक सकते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पार होना पड़ेगा। बीस नंबर जो होता है वो गति सीमा दिखाता है, ठीक है। यहाँ पे पचास लिखा है गोले के अंदर, कहने का मतलब आपकी गाड़ी जो है पचास किलोमीटर प्रति घंटे से ज़्यादा स्पीड से नहीं चलनी चाहिए, ठीक है। इसमें साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ जो लिखा होता है उससे ऊपर गाड़ी नहीं चलनी चाहिए। इक्कीस नंबर ये दिखा रहा है कि आपका जो धुरा है, आपका जो एक्सल है, उसके ऊपर जो है चार टन से ज़्यादा भार नहीं होना चाहिए, ठीक है। यदि उससे ज़्यादा है तो आपका चालान कटेगा। यदि यहाँ पे पाँच टन, छः टन, सात टन, आठ टन, जितना टन लिखा होगा उससे ज़्यादा भार आपके एक्सल पे नहीं होना चाहिए, ठीक है। बाईस के दिखा रहा है कि आगे जाने पे सड़क की चौड़ाई दो मीटर है। यदि आपकी गाड़ी की जो चौड़ाई है दो मीटर से ज़्यादा है तो आप इस रास्ते पर अपनी गाड़ी लेके ना जाएं, ठीक। कैसे आप जानेंगे कि ये चौड़ाई के लिए है और ये ऊंचाई के लिए, ठीक है। अब बाईस से तेईस में आप कैसे डिफरेंस कराएंगे कि चौड़ाई के लिए आप देख रहे हैं जो काला वाला निशान है ये बगल बगल से आया, कहने का मतलब है कि आगे जो रास्ता है वो दो ही मीटर चौड़ा है, आपकी गाड़ी यदि इससे चौड़ी है तो आप इस रास्ते पे ना आए। अगर आप तेईस वाला देखते हैं तो इसमें आपको दिखाई पड़ता ऊपर नीचे से तीर गया है, कहने का मतलब ये है कि आगे जो रास्ता है वो साढ़े तीन मीटर ही ऊंचा है। यदि आपकी गाड़ी साढ़े तीन मीटर से ज़्यादा ऊंची तो आप इस रास्ते पे ना आए। इसका यूज जो था सुरंगों के पहले किया था कि सुरंग की लंबाई चौड़ाई आपको पता चल जाती है ऊंचाई, तो आप अपने हिसाब से गाड़ी लेके जाएंगे। आपकी गाड़ी अगर उससे बड़ी है तो आप लेके नहीं जाएंगे, ठीक है। चौबीस नंबर ये दिखाता है कि यदि आपके ट्रक, आपका ट्रक बस जो कुछ भी है, यदि उसकी लंबाई दस मीटर से ज़्यादा है तो आप इस रास्ते पे लेके नहीं जा सकते, क्योंकि ये पहाड़ी इलाका हो सकता है। पहाड़ी इलाके पे ज़्यादातर मोड़ जो होते हैं ज़्यादा घुमावदार होते हैं, ठीक है, तीव्र घुमावदार होते हैं। और ये कहा गया कि यदि आपकी गाड़ी दस मीटर से ज़्यादा लंबी है तो आप इसे मोड़ नहीं सकते। कहने का मतलब कि लंबाई सीमा को दर्शाती है, यदि आपकी गाड़ी दस मीटर से ज़्यादा लंबी है तो आप इस गाड़ी को इस रोड पे ना ले आएँ, ठीक है। पच्चीस टन भार सीमा आपने यहाँ देखा था इक्कीस नंबर में, आपके एक्सल पे चार टन से ज़्यादा भार नहीं होना चाहिए। ये पाँच टन जो पच्चीसवां नंबर पाँच टन, ये आपके कुल गाड़ी, कुल जो गाड़ी है उसका जो उस पर सामान लदा है, साथ साथ गाड़ी का भार दोनों मिला के पाँच टन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यदि इससे ज़्यादा तो आप कृपया इस रोड पे अपनी गाड़ी ना चलाएं, ठीक है। छब्बीस नंबर देखिए, प्रतिबंध समाप्त होता है। कहने का मतलब कौन सा प्रतिबंध समाप्त होता है। अभी आपने एक देखा था कि यहाँ पे पचास लिखा था, पचास लिखने मतलब गति सीमा, आप इस रोड पे गाड़ी पचास किलोमीटर प्रति घंटे से ज़्यादा नहीं चला सकते। लेकिन जब आपको छब्बीसवां चिन्ह दिख जाए, मतलब ये वाला चिन्ह सफ़ेद में टेबलेट, ठीक है, आप इसको इससे भी कंफ्यूज ना कीजिएगा, ठीक है। ये लाल बना है, ठीक है, ये लाल बना है, उसके बाद ऐसे क्राफ्ट लगा है और वो पार्किंग को, नो पार्किंग को दिखा रहा है। ये सफ़ेद में काले से बना है, ठीक है। इन दोनों में आप डिफरेंस कीजिएगा। अगर सफ़ेद में काले से अगर पट्टी कटी हुई है, कहने का मतलब ये हो जाएगा कि जो स्पीड आपको बताई गई थी आप उससे ज़्यादा नहीं ले जा सकते, आप अब उस स्पीड से ज़्यादा पे आप अपनी गाड़ी चला सकते हैं। प्रतिबंध समाप्त कर दिया गया। इसे नो पार्किंग मत समझिएगा, ठीक है, नो पार्किंग और इसमें डिफरेंस आप बना के रखिएगा, ठीक है। सत्ताईसवां ये बताता है कि आपको बाएं मुड़ना है, ठीक है। अट्ठाईसवां बताता है मैंडेटरी है कि आपको दाएं मुड़ना पड़ेगा। उनतीस ये बताता है आप या तो आगे सीधे चले जाइए या तो बाएं मुड़ जाइए। तीस दिखाता है कि या तो आप तो सीधे चले जाइए या तो आप दाएं मुड़ जाइए। इकतीस ये दिखाता है कि आप सीधे ही चल सकते हैं, ठीक है। इकतीस वाला ये दिखाता है कि आप सीधे ही चल सकते हैं। बत्तीस दिखाता है कि आप अपनी गाड़ी को बाएं रखें, ठीक है। बत्तीस दिखाता है कि आप अपनी गाड़ी को रोड के बाएं से लेके चलें। अगर यही ऐसे बना होता तो कहने का मतलब ये होता है आप अपनी गाड़ी रोड के दाएं से लेके चलें, ठीक है। तैंतीस दिखाता है कि आप यहाँ पे हार्न बजाते हुए चलिए, ठीक है, हार्न बजाना यहाँ ज़रूरी है। चौंतीस ये दिखा रहा है कि यहाँ पे केवल बसें चल सकती हैं। तो ये हो गई जो गोले के अंदर बनी थी।
और मैंने आपको सबसे पहले ही बताया था कि जो निशान, जो चिन्ह गोले के अंदर होंगे वो चिन्ह रेगुलेटरी साइन होते हैं, अर्थात ट्रैफिक को नियंत्रित करते हैं, इनको आपको मानना जरूरी होता है। अब जो त्रिभुज के अंदर जो बने हैं साइन, ये होते हैं वार्निंग, आपको चेतावनी देते हैं कि आपकी सड़क जो है आगे कैसी है, उसके बारे में ये चेतावनी देते हैं। तो इनके बारे में अब हम लोग देखते हैं पैंतीस से, ठीक है। पैंतीस नंबर ये दिखाता है कि दायां वक्र, मतलब आगे आपकी सड़क क्या है, दाएँ हाथ पे मुड़ी हुई है, दाएँ दाएँ हाथ पे क्या है, मुड़ी हुई है, ये दिखाता है। छत्तीस दिखाता है कि आगे जाने पे आपकी सड़क बाएँ हाथ पे मुड़ी हुई है। सैंतीस दिखाता है कि आपकी जो सड़क है आगे जाने के बाद दाएँ हाथ पे मुड़ी है, लेकिन बहुत ज़्यादा तीव्र मोड़ है, ठीक है, पिन मोड़ है, ठीक है। आप इसको यू टर्न मत समझिएगा, ठीक है, ये सड़क ही मुड़ रही है, आप नहीं मुड़ रहे हैं। जब आप मुड़ते हैं ऐसे, सड़क ऐसे जा रही है, ठीक है, सड़क ऐसे जा रही है और आप मुड़ गए, ये यू टर्न हो गया। लेकिन ये क्या, सड़क ही मुड़ रही है, तो कहने के मतलब दाएँ हाथ पे बहुत तीव्र मोड़ है, ठीक है। इन दोनों में आप डिफरेंस रखिएगा। ये क्या है, बाएँ हाथ पे तीव्र मोड़ है। ये क्या है, दाहिने उल्टा मोड़, ये दाहिना उल्टा मोड़ नहीं, गलत लिखा है, ये बाएँ हाथ पे क्या है, आप मुड़ेंगे फिर उसके बाद सीधा होकर जाएँगे, ठीक है। ये हो गया उनतालीस नंबर। अगला हम लोग देखते हैं चालीस नंबर, ठीक है। चालीस नंबर आप कहने का मतलब आप जिस रास्ते पे चल रहे हैं, आगे जाने के बाद क्या है, एक सकरा पुल मिलेगा, ठीक है, आपको आगे जाने के बाद सकरा पुल मिलेगा। ये इकतालीस नंबर आप समझ लीजिए, ठीक है। मध्य में अवकाश, मध्य में अवकाश का मतलब क्या हो गया, जैसे ये एक डिवाइडर है, डिवाइडर के इस साइड एक रोड चलती है, एक साइड इस रोड, इधर वाले इधर जाने वाले होते हैं, इधर से आने वाले होते हैं। आगे जाने के बाद डिवाइडर क्या है, थोड़ा सा कटा हुआ है और फिर डिवाइडर है और ये रोड ऐसे चला है। कहने का मतलब यह है कि आगे क्या है, रोड में मध्य अवकाश है, यदि आप इस रोड पे आना चाहते हैं आप यहाँ से घूम के ऐसे आ सकते हैं, ठीक है। ये दिखाता है मध्य अवकाश को, ठीक है। इकतालीस तक हम लोग का हो गया। अब बयालीस नंबर ये दिखाता है कि आगे सा, मतलब ये दिखाता है कि साइकिल चौराहा ये नहीं होना चाहिए, ठीक है, मतलब साइकिल क्रॉसिंग है, ठीक है। ये क्या है, ये पैदल क्रॉसिंग है, मतलब यहाँ से आप साइकिल क्रॉस कर सकते हैं, यहाँ से लोग क्रॉस कर रहे होंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको साइकिल क्रॉस करने वाले मिल जाएँगे, ठीक है। कहने का मतलब आप रोड से जा रहे हैं, आपको ये दिख गया, कहने का मतलब आपको आगे जाने पर साइकिल क्रॉस करने वाले मिल सकते हैं, आप अपनी स्पीड मेंटेन कर लीजिए। ये चिन्ह दिखाता है आगे जाने के बाद जेब्रा क्रॉसिंग है, ठीक है, इसी को जेब्रा क्रॉसिंग कहा जाता है। आप यहाँ से लोग क्रॉस कर रहे होंगे, ठीक है, आप अपनी स्पीड मेंटेन कर लीजिए। चौवालीस ये दिखाता है कि आगे क्या है, एक स्कूल है, एक लड़का देखिए दौड़ते हुए जा रहा है तो आगे स्कूल है। पैंतालीस ये दिखा रहा है कि आगे जो है काम चालू है, ठीक है, आगे काम चालू है, आगे सड़क की मरम्मत हो रही है, आप अपनी स्पीड उसी अनुसार मेंटेन कर लीजिए।
छियालीस नंबर ये दिखा रहा है कि आगे जो चौराहा है वो गोल चौराहा है, ठीक है। यहाँ एक चौराहा ऐसे होता है, ऐसे ऐसे दो सड़कें काटती हैं, ये उस प्रकार का नहीं, इसमें बीच में क्या है, एक गोल चक्कर बना है। यदि आपको इधर से आ रहे हैं और आपको इधर जाना है तो आप ऐसे नहीं जा सकते, आपको ऐसे घूम के ऐसे जाना पड़ेगा, ठीक है। ये गोल चौराहा को दिखाता है, ठीक है। अगला ये है कि आगे आपकी सड़क क्या हो जाएगी, आप चौड़े सड़क पे चल रहे थे, आगे जाने के बाद आप, आपकी सड़क सक्रिय हो जा रही है, तो आप उसी हिसाब से अपनी स्पीड मेंटेन कर लीजिए। अड़तालीस दिखा रहा आपसे एक सक्रिय सड़क पे चल रहे थे, आगे जाने के बाद आपकी सड़क क्या हो जाएगी, चौड़ी हो जाएगी। उनचास दिखा साइड रोड बाएं, मतलब कहने का मतलब आप जिस रोड पे जा रहे हैं इसमें बाएं साइड से एक रोड आके मिल रही है, ठीक है। बाएं साइड से एक रोड मिल के आ रही है, आप अपनी स्पीड उस हिसाब से मेंटेन कीजिए, क्या पता इधर से कोई आके आपसे लड़ जाए। इधर ये दिखाता है साइड रोड दाएं, मतलब कहने का मतलब ये हो गया कि दाएं से एक रोड आके आपकी सड़क में मिल रही है। इतनी बातें हो गई। अब आगे हम लोग चलते हैं, इक्यावन से देखते हैं। इक्यावन नंबर ये दिखाता है कि आप जिस रोड पे चल रहे थे, आप जिस रोड पे चल रहे थे उस वो रोड क्या होगा, आगे जाके एक मेन रोड मुख्य सड़क में जुड़ जाएगी, ठीक है। एक पतला सड़क था, एक चौड़े सड़क में जुड़ जाएगी। ये दिखाता है कि आप जिस रास्ते पे चल रहे थे उसके बीच में क्या है, एक मुख्य सड़क आ रही है, उसके बाद आपका रास्ता फिर कंटिन्यू है, ठीक है। तिरपन यह दिखाता है कि आप जिस रास्ते पर चल रहे हैं उसमें सबसे पहले बाएं से एक रास्ता आके मिल रहा है, दाएं से एक रास्ता मिल रहा है, फिर आगे जाने के बाद बाएं से एक रास्ता मिल रहा है, ठीक है। चौवन ये दिखाता है, ठीक है, ये चौराहे गलत लिखे हैं। चौवन ये दिखाता है कि आप जिस रास्ते पे चल रहे हैं उसमें सबसे पहले आपके बाएं से एक रास्ता मिलेगा, फिर उसके बाद दाएं से एक रास्ता मिलेगा। पचपनवा ये दिखाता है कि यहाँ पे एक वाई इंटरसेक्शन है, और वो जो वाई इंटरसेक्शन है, ठीक है, वो क्या है, वो दाहिने साइड से है, वाई इंटरसेक्शन है लेकिन ये दाहिने साइड से है। छप्पन दिखाता है वाई इंटरसेक्शन है, वो भी क्या है, बाएं साइड से है, ठीक है। और ये सत्तावन है, ये दिखाता है कि वाई इंटरसेक्शन है लेकिन दोनों साइड से, ठीक है, दोनों साइड से वाई इंटरसेक्शन है। ये सत्तावन वाला दिखा, ये ऐसे रोड है, इधर चली जाती है फिर इधर चली जाती है। अट्ठावन जो है टी, टी तिराहा दिखाता, चौराहा नहीं, तिरा, तिराहा दिखाता है। अभी आपने एक देखा था जिसमें एक सड़क थी, उसके बाद ये एक मुख्य सड़क में मिल जा रही थी, एक पतली सड़क थी, चौड़ी सड़क में मिल गई थी, ठीक है। लेकिन यहाँ क्या है, दोनों एक बराबर सड़कें हैं, आपकी सड़क ठीक उसी प्रकार की एक दूसरी सड़क से आके मिल रही है, तो ये क्या हो गया, एक टी तिराहा हो गया, ठीक है। उनसठ ये दिखाता है कि आगे जो है आपका रास्ता है वो बाएं दाहिने साइड से थोड़ा सा सकरा हो गया है, ठीक है। आपका जो रास्ता है दाहिने साइड से सकरा हो जाता है। ये उनसठ नंबर। साठ नंबर दिखाता है कि आपका जो रास्ता है वो बाएं साइड से क्या है, सकरा हो गया है। इकसठ दिखाता है कि यहाँ जो सड़क है इस पे दोनों साइड से ट्रैफिक आ जा रहे हैं, ठीक है। ये जो बांफट है ये क्या दिखाता है, चौराहा दिखाता है। मैंने जिसकी बात की थी ये क्या है, बांफट चौराहा दिखाता है, ठीक है। यहाँ से कंफ्यूजिंग ये होता है कि ये मैंडेटरी वाले जो रेगुलेटरी वाला था उसमें आपको एक साइन मिला हुआ था, ठीक है, जहाँ पे आपको एक गोल के अंदर आपको समझा देता हूँ। एक गोल बना था, गोल के अंदर एक बार कट लगा था, कहने का मतलब यहाँ आप पार्किंग नहीं कर सकते। एक बार और कट लग गया था, कहने के मतलब आप ना पार्किंग कर सकते हैं ना तो गाड़ी आप रोक सकते हैं, ठीक है, ये हो गया। लेकिन यदि त्रिभुज के अंदर ऐसे कट पिट बना है तो कहने का मतलब ये है कि एक चौराहा है, ठीक है, ये पार्किंग वाला नहीं है, ये चौराहा वाला है, क्योंकि त्रिभुज के अंदर है। यह एक प्रकार की चेतावनी है कि आगे रास्ते में चौराहा है, ठीक है। तो ये आपके चौराहे को दिखाता है, ठीक। तो इस प्रकार हम लोगों ने वार्निंग वाले सभी साइन को देख लिया। अब हम लोग देखेंगे आ, वैसे साइन जो हमें इंफॉर्मेशन सूचना देते हैं, ठीक है। तो तिरसठ नंबर ये दिखाता है कि ट्रक ले बे, मतलब आगे जो है कि आप अपने बाएं ट्रक को अपने बाएं लेके चले, ठीक है। आगे मतलब आप अपने ट्रक को लगा सकते हैं बाएं। चौंसठ कहता है आगे जाने के बाद आपको एक टूल बूथ मिलेगा, ठीक है। पैंसठ कहता है पी पी का मतलब पार्किंग होता है कि इधर चिन्ह लगा है, कहने मतलब दाहिने आपकी पार्किंग है। दोनों तरफ चिन्ह लगा है, कहने मतलब दोनों साइड आपके पार्किंग बना है। ये पार्किंग का निशान है, लेकिन स्कूटर बना कहने का मतलब आप स्कूटर मोटरसाइकिल यहाँ पे पार्क कर सकते हैं, ठीक है। ये हो गया सड़सठ तक। आगे हम लोग चलते हैं अड़सठ से। अड़सठ हमें ये दिखाता है कि आगे टैक्सी पार्किंग है, ठीक है। कार बना है, कार ये दिखाता है कि आगे जो पार्किंग है वो टैक्सी वाली है और या अपनी कार पार्क कर सकते हैं। उनहत्तर दिखाता है कि ऑटो रिक्शा आप पार्क कर सकते हैं क्योंकि इसमें ऑटो रिक्शा बना हुआ है। सत्तर ये दिखाता है कि आगे जाने को आपको सार्वजनिक टेलीफोन मिलेगा। इकहत्तर दिखाता है आगे जाने पर टेलीफोन पेट्रोल पंप मिलेगा। बहत्तर, आप बहत्तर को अच्छे से समझ लीजिए, बहत्तर तिहत्तर दोनों। बहत्तर आपको ये दिखाता है कि आगे जाने के बाद आपको क्या होगा, एक अस्पताल मिलेगा। और अस्पताल इस तरीके से आप कह सकते हैं क्योंकि इसमें क्या है, चौकोर है, चौकोर के अंदर धन का चिन्ह है, प्लस एक एक बेड बना है। कहने का मतलब आगे जाने के बाद आपको एक अस्पताल मिलेगा जिसमें आप अपना उपचार करा सकते हैं, ज़रूरत पड़ी तो आपकी भर्ती भी होगी। लेकिन यदि कोई चिन्ह ही केवल बना है, धन का चिन्ह, ये दर्शाता है कि आगे आपको केवल फर्स्ट एड प्राथमिक चिकित्सा मिलेगी, आप यहाँ पे भर्ती नहीं हो सकते, ठीक है। चौहत्तर यह दिखाता है कि आगे जाने के बाद एक रेस्टोरेंट है, आप यहाँ पे खाना पीना खा सकते हैं। पचहत्तर दिखाता है कि ये रेस्टोरेंट नहीं, आपको खाना नहीं मिलेगा, लेकिन हल्का जलपान आपको मिल जाएगा। छिहत्तर आपको दिखाता है कि आगे जो सड़क है उसका रास्ता खत्म हो जाएगा, क्योंकि यहाँ लाल बना है, ऐसे आके आगे बंद हो जाएगा। आप इसको ये मत समझिएगा कि आगे ये चौड़ी सड़क जाके पतली वाले मिल जा रही है, ठीक है, ऐसा कभी नहीं होता। पतली वाली हमेशा चौड़ी वाले में जाके मिलती है। यहाँ पे एक रास्ता गया, उसके बाद लाल बन गया, कि लाल का मतलब ये हो गया कि यहाँ रास्ता आगे जाके ख़त्म हो गया, आगे रास्ता नहीं है, ठीक है। आगे कुछ और उनको देख लेते हैं। सतहत्तर तिहत्तर वाला ये बताता है कि अब किनारे से रास्ता नहीं है, ठीक है। अठहत्तर दिखाता है यहाँ शांत स्थान है, कहने का मतलब आप यहाँ गाड़ी अपनी रोक के यहाँ पे आप विश्राम कर सकते हैं, रुक सकते हैं, सो सकते हैं, ठीक है। उन्यासी ये दिखाता है कि पैदल यात्री सभ्य यहाँ बना हुआ है, ठीक है, आगे जाने के बाद। और अस्सी ये दिखाता है कि यदि आपकी गाड़ी में कोई परेशानी है तो ये अगर टूल बॉक्स आपको रिंच विंच दिख गई तो आप यहाँ पर अपनी गाड़ी की मरम्मत करवा सकते हैं, ठीक है। तो ये निशान से आप ये सब पता कर सकते हैं। कुछ और निशान है उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। छः सात और निशान बचे हैं जिससे कि कोई भी ऐसा क्वेश्चन ना हो जो छूटे। और आप लोगों से निवेदन है कि यदि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, जिससे कि बहुत से लोगों तक ये वीडियो जा सके और हम आपकी और मदद कर सकें और लोगों की मदद कर सकें तथा और ज़्यादा वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट हों, ठीक है। तो बाकी के वीडियो को और बा, बाकी के चिन्हों को हम लोग देखते हैं। बाकी के चिन्हों में आप सैंतीस नंबर और अड़तीस नंबर चिन्ह को देखिए। यहाँ पे क्या है कि एक ऐसे खांचा बन गया, ठीक है, एक ऐसे खांचा जैसा बना है। कहने का मतलब कि आगे जो सड़क है उस पर तीव्र खतरनाक गड्ढा बना हुआ है, उसके लिए ये निशान है, ठीक है। आगे आप जिस रोड पे चल रहे हैं, आगे जाने के बाद तीव्र गड्ढा है, खतरनाक गड्ढा है, तो उसके लिए ये निशान होता है, ठीक है। और अड़तीस नंबर में आपको दिख रहा होगा एक फाटक जैसा बना है, कहने का मतलब आगे आप जब जाएंगे आपको एक रेलवे क्रॉसिंग मिलेगी, लेकिन इस रेलवे क्रॉसिंग पे गार्ड बैठा हुआ है, ठीक है। ये फाटक जैसा बना है कि आगे जो क्रॉसिंग है उस पे क्या है, गार्ड बैठा हुआ है। लेकिन यदि यहाँ पे ये फाटक ना बना होता, इसमें एक रेल का इंजन या रेल बनी होती, कहने का मतलब आगे जाने पे रेलवे क्रॉसिंग है लेकिन यहाँ पे कोई गार्ड नहीं बैठा है, ठीक, गार्ड रहित रेलवे क्रॉसिंग है। लेकिन यदि ऐसे फाटक बना हुआ है तो कहने का मतलब आगे जो रेलवे क्रॉसिंग है वहाँ पे एक गार्ड बैठा हुआ है, ठीक है। ये दो प्रश्न हो गए और कुछ प्रश्न और उनको देखते हैं, ये सब हम लोग देख चुके हैं। ये तिरालीस नंबर देखिए, चौवालीस नंबर, तिरालीस देखने पे आपको ये लग रहा होगा कि ये जो सड़क है ये क्या है, फिसलन भरी है, ठीक है। ये निशान वहाँ लगाए जाते हैं जहाँ पे तेज़ बारिश हो रही होती है या तेल वेल गिर जाता है, तो ये निशान लगाने से आगे जो सड़क है फिसलन भरी है, आप अपनी स्पीड को मेंटेन करके चलिए, नहीं तो आप फिसल जाएंगे। आपका चौवालीस नंबर यह दिखाता है कि आगे जो सड़क है उस पर बजरी पड़ी हुई है, एक कंकड़ पत्थर है, आप अपनी स्पीड मेंटेन करके चलिए या आप इस पर ना जाइए, ठीक है। ये आपको दिखाता है कि आगे जो सड़क है उस पर बजरी पड़ी है या कंकड़ पत्थर या गिट्टी पड़ी हुई है, ठीक है। पैंतालीस हम लोग समझ ही गए थे, इससे पहले देखे थे कि यह साइकिल क्रॉसिंग के लिए रास्ता है। छियालीस नंबर ये दिखाता है कि, कि आगे जो है वहाँ पे आपको गाय भैंस मिल सकते हैं, ठीक है। आगे जाने पे आपको क्या होगा, आपको जानवर मिल सकते हैं, आप उसकी उसको देखते हुए ध्यान से चलिए, ठीक है। सैंतालीस हम लोगों ने देखा था, स्कूल है, अड़तालीस हम लोग देख लेते हैं। अड़तालीस हमें यह दिखा था कि आगे क्या है, काम चल रहा है, ठीक है, सड़क पे काम हो रहा है, आप ध्यान दे के चलें, ठीक है। उनचास देखते हैं और पचास देखते हैं। उनचास हमें यह दिखाता है कि आगे जो सड़क है उस पर लैंडस्लाइड हो रही है, चट्टानें गिर रही हैं, तो आप उसको ध्यान में रख के ही आगे बढ़िए, नहीं तो क्या पता चट्टानें गिरे आप ख़त्म हो जाएं, ठीक है। पचासवां ये दिखाता है कि गाड़ी जो है आगे जो है तीव्र ढाल पे है, आगे मतलब आप जिस रोड से चल रहे हैं आगे जाने के बाद क्या है, एक तीव्र ढाल है, आप अपनी स्पीड मेंटेन कर लीजिए। यदि यही उल्टा बना होता कि गाड़ी इधर जा रही होती, कहने मतलब तीव्र ऊंचाई है, ठीक है। ये दो हो गए पचास तक, और एक दो क्वेश्चन और बचे हैं उसको देख लेते हैं। ये बावन देख चुके थे। तिरपन आप देखिए, तिरपन ये दिखा रहा है कि आगे जो है रास्ता है ऊंचा नीचा बना हुआ, ठीक है, ऊबड़ खाबड़ रास्ता। आगे आप जाएंगे तो रास्ता क्या है, बहुत ज़्यादा ऊबड़ खाबड़ है, तो आप उसको देख के चलिए। यदि कोई ऐसे ही बना होता है, इसी त्रिभुज के अंदर एक ऐसे ऐसे बना होता कि ये आपको ब्रेकर को दर्शाता, ठीक है, आगे क्या है, ब्रेकर है। लेकिन यदि ऐसे तीन दो तीन डिब्बे बने हैं, कहने का मतलब क्या है, ये रास्ता आगे जाके क्या है, ऊबड़ खाबड़ है, ठीक है। और ये, ये एक बना होता तो ये आपको अवरोधक को दिखाता है। ये क्या दिखाता है कि आगे क्या है, एक अवरोधक है, वो किस प्रकार का, जैसे लोग टोल लेते हैं, चुंगी उंगी लेते हैं, एक डंडा गिरा के, उस प्रकार का अवरोधक ये बना हुआ है। तो हम लोगों ने लगभग अस्सी नब्बे साइन को देखा, अब इससे बाहर कोई साइन नहीं पूछा जाता, ठीक है। और आप लोगों से निवेदन है कि यदि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा तो प्लीज़ वीडियो को आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए तथा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मैंने आपको बताया कि यदि आप करंट अफेयर पढ़ना चाहते हैं, ऐसा करंट अफेयर जहाँ पे आपको पर डे का पाँच से छः करंट अफेयर मिले, ठीक है, लेकिन वो मिले जो आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीरेश सर प्रतिदिन वहाँ पे करंट अफेयर लेके आते हैं, जो आपके समाचार प्रभात, दोपहर समाचार तथा समाचार संध्या को कवर करते हुए तथा अन्य सूचनाओं को ग्रहण करते हुए बनाया जाता है। और वो आपके पाँच से दस मिनट के अंदर आपका करंट अफेयर पर डे पर डे का हो जाएगा और उससे बाहर प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। और यदि आप UPSI या पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आरओ की तैयारी कर रहे हैं और आप पॉलिटी पढ़ना चाहते हैं तो वो भी, उसकी भी प्लेलिस्ट चैनल पे बनी हुई है, आप वहां जाके आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये इतनी सूचना थी और इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।